जय हिंद साथियों, anm और gnm के एडमिशन 2024 के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। साथियों, हम आपको बता दें कि anm gnm का कोर्स जो प्राइवेट कॉलेज में लाखों रुपए का होता है, वो अब आप सरकारी कॉलेज से निःशुल्क कर सकते हैं और इसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखिए। उससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन टैब सेलेक्ट कर लें, जिससे कि इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय से मिल सके। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। साथियों, हम आपको बता दें कि anm gnm का फ्री कोर्स सरकार द्वारा, जैसे कि हम पिछले वीडियो में आपको बता चुके हैं कि दो तीन साल से कराया जा रहा है, तो ये आप सरकारी कॉलेज में जो कोर्स हो रहे हैं उसके लिए 2024 के लिए विज्ञापन निकाला गया है। और ये काफ़ी दिन पहले हमने वीडियो में जैसे बताया था कि इसकी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और इसकी प्रक्रिया बहुत जल्द समाप्त होने वाली है। तो इसकी कुल सीट और इसमें अनिवार्य योग्यता और आयु सीमा और फीस और इसकी लास्ट डेट के बारे में बात करेंगे। तो पूरी प्रक्रिया को समझने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो आइए साथियों, सबसे पहले बात करें कुल टोटल सीट्स के बारे में। तो इसमें gnm की टोटल सीटें 453 यानी चार सौ तिरपन और इसकी अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो ten plus two intermediate and high school exam passed with science stream and English as a subject in ten plus two level with forty percent marks, यानी फोर्टी परसेंट मार्क्स के साथ इसमें आपको पास होना चाहिए। और दूसरा जो है ANM with registration in council, ANM जो हैं अगर उन कर चुकी हैं उनके लिए भी मौका है gnm करने का। तो उसमें anm के जो सर्टिफिकेट है और साथ ही साथ में रजिस्ट्रेशन काउंसिल में होना चाहिए। और अगर डिटेल में अगर हम देखें इसमें, तो आप जैसे कि स्क्रीन में देख रहे हैं ये विज्ञापन में जो इसके gnm की तीन वर्षीय प्रशिक्षण हेतु नौ राजकीय प्रशिक्षण केंद्रों पर सीटों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इसमें शैक्षिक योग्यता की बात करें तो देखिए, इंटरमीडिएट परीक्षा में अंग्रेजी विषय में चालीस प्रतिशत अंक होना अनिवार्य है। दूसरा, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश से विज्ञान के साथ हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, अथवा टेन प्लस टू व्यावसायिक anm प्रशिक्षण दो हज़ार एक के बाद संशोधित भारतीय नर्सिंग परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त स्कूल संस्था से प्रशिक्षण प्राप्त तथा anm के रूप में उत्तर प्रदेश नर्स दाता धाती परिषद में पंजीकृत हो। तो और साथ ही दूसरा जो है, अभ्यर्थी को इंटरमीडिएट परीक्षा टेन प्लस टू अथवा समकक्ष परीक्षा में सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए न्यूनतम पैंतालीस प्रतिशत तथा अनुसूचित जाति या जनजाति वर्ग के लिए न्यूनतम अंक चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य है। तो ये पूरी शैक्षिक अर्हता है यानी कि gnm के लिए। इसी तरह अब anm की बात करें तो इसमें कुल टोटल सीट जो हैं अठारह सौ हैं और इसमें जो योग्यता है यानी एजुकेशन एलिजिबिलिटी है वो देखें बातें तो ओनली फॉर फीमेल कैंडिडेट, पहली बात तो ये है केवल गर्ल्स के लिए है और ten plus two intermediate in any recognised board in India, ठीक है। तो और जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पैंतालीस परसेंट मार्क, एससी एसटी के लिए चालीस परसेंट मार्क। तो ये इसमें anm के लिए ये क्वालिफिकेशन है। और अगर डिटेल में अगर हम देखें इसी तरह तो आप देख सकते हैं कि ये विज्ञापन में दिया गया है। तो अगर हम इसे देखें हिंदी में तो शैक्षिक अर्हताएँ anm के लिए माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश अथवा समकक्ष बोर्ड की इंटरमीडिएट परीक्षा टेन प्लस टू उत्तीर्ण की हो और साथ ही इंटरमीडिएट परीक्षा टेन प्लस टू अथवा समकक्ष परीक्षा में अनारक्षित श्रेणी अन्य पिछड़ा वर्ग या आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की श्रेणी के लिए पैंतालीस प्रतिशत एवं अनुसूचित जनजाति जन और जाति जनजाति श्रेणी के लिए चालीस प्रतिशत से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी प्रशिक्षुत आवेदन के पात्र नहीं होंगे। यानी कि इसमें एस सी एस टी के लिए चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य है और जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पैंतालीस परसेंट। तो और साथ ही में अगर देखें हम तो आशा संगिनी अभ्यर्थी जो उपरोक्त अनुसार निर्धारित न्यूनतम शैक्षिक योग्यता रखती हों को संबंधित जनपद के मुख्य चिकित्सा अधिकारी से हस्ताक्षर से निर्गत संतोषजनक कार्य एवं अनुभव का प्रमाण पत्र निर्धारित प्रारूप पर प्रस्तुत किया जाना अनिवार्य होगा। यानी कि आशा या संगिनी भी इस anm के कोर्स को कर सकती हैं। और साथियों अब बात करते हैं एज लिमिट की यानी आयु सीमा की। तो anm GNM दोनों के लिए इसमें मिनिमम एज यानी न्यूनतम आयु सत्रह वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु यानी मैक्सिमम एज पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। तो age relaxation as per N H M U P G N M and A N M training, तो इसमें जो भी नियमानुसार आयु सीमा में कुछ श्रेणियों की छूट होती है वो भी इसमें मिलेगी। और अब बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की यानी शुल्क की। तो जी जनरल के लिए दो सौ रुपये और O B C S C S T के लिए सौ रुपये फ़ीस है इसमें। और जो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू ऑनलाइन इसमें फ़ीस जमा होनी है, जैसे जब आप ऑनलाइन फॉर्म जमा करते हैं। और इम्पोर्टेंट डेट की बात करें तो एप्लीकेशन जो शुरुआत हो चुकी है एक जुलाई दो हज़ार चौबीस से हो चुकी है इसकी आवेदन प्रक्रिया, और लास्ट डेट की जो है इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस है। और ये जो एग्ज़ाम फ़ी जो आपको वो करनी है वो ऑनलाइन जमा, वो भी इकतीस जुलाई लास्ट डेट है इसकी। ऑनलाइन आवेदन के लिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जो W W dot T G M H U P dot G O V dot in पर जाकर आप इसको ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हम आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें, क्योंकि इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी हमारे चैनल पर दी जाती है। Thank you.